नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे बोल रहे हैं हम क्या, मध्यकालीन छत्तीसगढ़। इससे पहले हमने क्या देखा था, प्राचीन छत्तीसगढ़ के ऊपर एक एक प्रश्नों पर अच्छे से एनालिसिस किया था। अगर कोई पहली बार ये वीडियो देख रहा हो, अगर उसको छत्तीसगढ़ कला और संस्कृति या प्राचीन छत्तीसगढ़ के ऊपर पूरे जो वीडियो बने हैं वो अगर देखने हैं तो हमारे चैनल पे जाके क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। अगर एकदम नए हैं तब इसे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। क्लियर जी? तो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के प्रारंभ करते हैं, श्री गणेश करते हैं आज की इस वीडियो का, जिसे हम बोल रहे हैं क्या, मध्यकालीन छत्तीसगढ़। ठीक है जी, आपको मध्यकालीन छत्तीसगढ़ में कुछ फोटो, कुछ इमेजेस दिखाई दे रहे होंगे। मैं इसको क्या करता हूं, सबसे पहली नंबरिंग कर देता हूं। ये पहला, दूसरा, ये आपके लिए तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा और ये सातवां, सातवां, ये सातवां। ठीक है जी, आपको कमेंट करके बताना है, आपको यहीं पे आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, आप बताएंगे कि अगर ये क्या दिख रहा है आपको, स्थापत्य कला दिख रहा है, तो ये स्थापत्य कला कहाँ पे है और इस मंदिरों का क्या क्या नाम है करके, तो इन मंदिरों का नाम आपको कमेंट करके बताना है। क्लियर जी? अब चलते हैं हमारे पहले प्रश्न के लिए, और ये सब मंदिर हो सकता है आप हर प्रश्न में देखेंगे। क्लियर जी? तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न के लिए। आपके लिए पहला प्रश्न बोल रहा है कि राज्य में सर्वाधिक लंबे समय तक प्रशासन करने वाला राजवंश निम्न में से कौन सा है? ये प्रश्न आपको पूछा हुआ है भाई, बार बार पूछता है। अब देखिए चारों ऑप्शन में, तो मैं आपके लिए सबसे पहले तो आंसर बता देता हूं कि कलचुरी वंश है। क्लियर जी? अब कलचुरी वंश जो है इसका प्रशासन काल देख लीजिए एक हजार से सत्रह सौ इकचालीस तक, ये लगातार सात सौ इकचालीस साल तक क्या किया, छत्तीसगढ़ में प्रशासन किया है भाई। तो आपको याद रखना सबसे पहली कलचुरी एक हजार से सत्रह सौ इकचालीस। क्लियर? आगे कहानी पूरा बता रहा हूं। उसके बाद चलिए किसके लिए, मराठा। अब ये मराठा ही थे जिन्होंने किसके ऊपर हमला किया था, आक्रमण किया था कलचुरी के ऊपर। तो सत्रह सौ इकचालीस में इन्होंने क्या किया, अपना प्रशासन प्रारंभ किया और लगभग सत्रह सौ चौवन तक अपना क्या किया, प्रशासन किया। क्लियर जी? याद रखते हैं काकती, काकती कब आए थे, एक दो तीन चार, मतलब तेरह सौ चौबीस में इन्होंने क्या किया, बस्तर पे अपना प्रशासन प्रारंभ किया और लगभग उन्नीस सौ इकसठ तक अपना क्या किया, प्रशासन किया। क्लियर जी? <coughs> आप देख रहे हो एक चीज, अगर आप देखोगे ये है छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक समय तक प्रशासन करने वाला राजवंश। अगर आपको नया प्रश्न बनेगा तो पूछ सकता है कि बस्तर में सर्वाधिक समय तक, तो बस्तर में सर्वाधिक समय तक प्रशासन करने वाला राजवंश है भाई। तो आपको याद रखना क्या, बस्तर में सर्वाधिक समय तक प्रशासन करने वाला राजवंश। क्लियर जी? एक दो लोग बोल रहे थे कि सर स्पीड थोड़ा ज्यादा हो गया, तो इस बार कोशिश कर रहा हूं कि स्पीड थोड़ा कम कर लूं ताकि आपको चीजें एकदम अच्छे से क्या हो, याद हो। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना एक हजार से लेकर सत्रह सौ इकचालीस, ये क्या है, एक राजवंश है कलचुरी। अब आपको पूछेगा कि अगर छत्तीसगढ़ में जो कलचुरी है वो कौन से कलचुरी के थे या कौन से शाखा थे, तो आपको याद रखना जबलपुर। जबलपुर आपको कहाँ पड़ता है भाई, मध्य प्रदेश। तो जबलपुर मध्य प्रदेश के पास त्रिपुरी है, तो त्रिपुरी के लहुरी शाखा आपको प्रश्न में ये पूछता है, तो आपको याद रखना है क्या, त्रिपुरी में जो लाहौरी शाखा है वहां से संबंधित है कौन, छत्तीसगढ़ में जिन कलचुरियों ने सर्वाधिक समय तक क्या किया, प्रशासन किया। आपको दो प्रश्न यहीं से और बनेंगे, पहले यहां से याद रखना का और दूसरा यहां से याद रखना रा। तो का से कलचुरी और रा से एक जन आदमी का नाम याद रखना। अगर आपको पूछेगा कि कलचुरियों का संस्थापक कौन था, तो कलचुरियों का संस्थापक, तो आपको ये पहला प्रश्न है, ये प्रश्न अभी तो बनता है ना, तो आपको याद रखना क से क्या बोला मैं आपको, कलिंग राज। प्रश्न आपके लिए एक और बन गया, कलिंग राज जो था, लिंग वर्ड याद रखना, जैसे हम लोग क्या बोलते हैं शिवलिंग, तो आपको याद रखना शिवलिंग, तो आपको याद रखना क्या, कलिंग राज। ये जो कलिंग राज था ये कलचुरियों का संस्थापक था। दूसरा आपको याद रखना आर, ये प्रश्न भी पूछता है, तो आर से याद रखना क्या, रघुनाथ सिंह। तो आपको पूछता है कि अंतिम कलचुरी शासक कौन था, तो आपको याद रखना है भाई कौन, रघुनाथ सिंह, अंतिम कलचुरी शासक। तो आपको याद रखना है भाई अंतिम कलचुरी शासक, तो याद रखना है आपको क्या, रघुनाथ सिंह। क्लियर जी? आपको प्रश्न कितने हो गए, ये त्रिपुरी पूछता है, लाहौरी शाखा पूछता है, आपको संस्थापक पूछता है, आपको अंतिम राजा पूछता है। चार प्रश्न आपको ये हो गया। पांचवा प्रश्न आपके लिए कौन, कलचुरी वंश सर्वाधिक समय तक प्रशासन करने वाला राजवंश। क्लियर जी? अगला पहुंचे किसके लिए, मराठा। मराठा से आपको प्रश्न बनते हैं, तो ये मराठा आप देखें, आपको यहां से अब प्रश्न बनेगा, तो आपको पूछेगा अगर <coughs> मराठा कोई ना कोई शासक होगा जिन्होंने इसके ऊपर हमला किया, तो यहां पे थे कौन, रघुजी प्रथम। तो आपको याद रखना रघुजी प्रथम के सेनापति थे, उस सेनापति का नाम याद रखना ऋषभ पंत का नाम जानते हो ना, उसी खानदान में कोई आदमी रहा होगा, नाम है उसका क्या, भास्कर पंत। तो ये जो भास्कर पंत है इन्होंने क्या किया, हमला किया किसके ऊपर जी, कलचुरियों के ऊपर। और कलचुरी में भी किसके ऊपर हमला किया, रघुनाथ सिंह के ऊपर। तो आपको याद रखना अंतिम कलचुरी शासक कौन, रघुनाथ सिंह। और रघुनाथ सिंह के ऊपर हमला कौन किया था, भास्कर पंत। और भास्कर पंत किसका सेनापति था? रघुजी प्रथम। तो ये प्रश्न पूछता है, ये प्रश्न भी पूछता है, और कब किया था ये भी पूछता है। तो आपको याद रखना 1741 में भास्कर पंत के द्वारा रघुनाथ सिंह के ऊपर क्या किया गया था जी? आक्रमण किया गया था, हमला किया गया था। इस तरह से जो आपके लिए 741 साल तक लगातार प्रशासन करने वाला आपके लिए एक पास कौन था? राजवंश। नाम क्या था उसका? कलचुरी। ये क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला याद रखना आपको काकती वंश। ये जो काकती वंश है ये आया था कब? 1324 से लेकर कब? <clears throat> 1961 तक। अब ये आया होगा तो यहाँ पे भी तो कोई रहा होगा क्या राजा जिन्होंने इसको स्थापित किया होगा? तो आदमी का नाम याद रखना आपको, एक राजा का, एक शासक का नाम याद रखना, संस्थापक या प्रथम शासक। ये सब प्रश्न पूछा हुआ है भाई, आपको मैं बता रहा हूं, तो आपको याद रखना है क्या। जैसे आप, आप क्या करते हो, दंतेवाड़ा में जाते हो ना, तो वहां आपको क्या मिलता है? अन्न मिलता है खाने के लिए। तो आपको याद रखना क्या? अन्नम देव। तो आपको याद रखना है जी अन्नम देव। अन्नम देव वो राजा थे जिन्होंने क्या किया, यहाँ पे जो पहले लोग रहते थे उनके ऊपर आक्रमण किया। अब वो कौन लोग रहते थे, आगे एक प्रश्न में हम एक एक चीजों को देखेंगे, तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना राष्ट्रीय तुल्य कुल्यवंश। अब आपको यहाँ छत्तीसगढ़ एक प्रश्न पूछता है, आपको पूछता है छत्तीसगढ़ कि ये जो राष्ट्रीय तुल्य कुल्य वंश है इसके बारे में क्या क्या फैक्ट है, बताइए भाई कि छत्तीसगढ़ में पहला या सर्व प्राचीनतम क्षेत्रीय राजवंश किसको माना जाता है? वो राजवंश है आपके लिए कौन सा? राष्ट्रीय तुल्य कुलवंश। तो आपको याद रखना है। क्लियर जी? तो आपको प्रश्न नंबर वन क्लियर हुआ। आपको यहां से इतने सारे प्रश्न बन रहे हैं भाई, क्लियर। चलते हैं हमारे दूसरे प्रश्न के लिए। दूसरा प्रश्न क्या बोल रहा है? महामाया मंदिर रतनपुर। महामाया मंदिर आपको दो ठोक है, आप अगर रायपुर आओगे तो पुरानी बस्ती में भी आपको क्या मिलेगा जी? महामाया मंदिर मिलेगा। अगर आप बिलासपुर जाएंगे तो बिलासपुर में आपको कहाँ मिलेगा? रतनपुर में महामाया मंदिर। तो बोल रहा है <coughs> जो रतनपुर का महामाया मंदिर है इसकी स्थापना किस कलचुरी शासक ने करवाया? कलिंगराज। कलिंगराज को हम क्या बोले? कलिंगराज क्या था जी? कलचुरियों का संस्थापक था। तो कलचुरियों का संस्थापक। दूसरा आपको यही कौन थे जी? पहले राजा थे, पहले शासक थे। अब भाई कोई पहला राजा है, कोई पहला शासक बनेगा तो कोई ना कोई तो राजधानी होगी, तो इसकी राजधानी थी तुम्माण। तो ये दो प्रश्न तो आपको पूछा हुआ है। तीसरा प्रश्न ये पूछता है कि कलिंग राज जब कलचुरियों का क्या रखता है, नींव रखता है, तो अपना राजधानी किसको बनाता है? आपको याद रखना भाई तुम्माण। तुम्माण आपके लिए कहाँ पड़ता है? कोरबा में।
आपको एक ठो मूवी है भाई, तो एक मूवी है तुम्मान, तुम्मान आप देखना, जबरदस्त मूवी है, उसमें लालच के बारे में बताया गया है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अगला चलते हैं कमल राज। अगर आप इसका टेन्योर देखोगे, इसका कार्यकाल देखोगे, तो इन्होंने क्या आपके लिए कलचुरियों ने 1000 से लेकर 1741 तक प्रशासन किया, जिसमें 1000 से लेकर 1020 तक किसने, कलिंग राज ने तुम्मान में क्या किया, अपना राजधानी बनाया और वहीं से अपने प्रशासन का संचालन किया। क्लियर जी। लेकिन आपको बता दे रहा हूं, कुछ बुक ये लिखता है कि महिषासुर मर्दिनी मंदिर का निर्माण कलिंग राज के द्वारा किया गया है। अगर आप कलिंग राज के आत्मा पूछोगे तो आत्मा भी बोल देगा मैं नहीं जानता करके। कहाँ कहाँ से फैक्ट लाते हैं कोई चीज पता नहीं रहता, तो आप एकदम भाई ब्लाइंडली किसी के ऊपर बिलीव नहीं करेंगे, ठीक है जी। विश्वास करना अच्छा बात है, लेकिन आस्था, आस्था के ऊपर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जाता, ठीक है जी। तो मैं आपके आस्थाओं के ऊपर क्या नहीं करूंगा, ठेस नहीं पहुंचाऊंगा, लेकिन विश्वास करे, अपने चीजों को देखे कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। क्लियर, आगे बढ़े क्या, अगला याद रखना आपको क्या, कमल राज। ये जो कमल राज है वो 1020 से लेकर 1045 तक क्या किया, प्रशासन किया। और ये भी कहां से प्रशासन किया, तुम्मान से। आप बोलोगे सर इसको काहे बता रहे हो, ये भी पूछा हुआ प्रश्न है, क्योंकि अगला ये आएगा आपके लिए आंसर जो पूछा है क्या, महामाया मंदिर रतनपुर। तो ये जो रत्नदेव है, नाम सुनिए, यहीं से आपको हिस्ट्री क्लियर होगा। अगर आप बिलासपुर के होंगे, अगर आपको हिस्ट्री पता है कि नहीं पता मैं नहीं जानता, लेकिन मैं बता रहा हूं आपको रत्नपुर का, आपको रतनपुर का हिस्ट्री। आदमी का नाम है क्या, रत्नदेव, एक राजा हुए भाई। अब देखो 1045 से लेकर 1065 तक इन्होंने क्या किया, अपना प्रशासन किया। और इन्होंने क्या किया, रत्नपुर, रत्नपुर, हम लोग तो रहे एकदम ठेठ छत्तीसगढ़िया लोग, अरे यार सुनो, आधा हमारे में कुछ नहीं होता, लोग यहाँ मार रहे हैं तो आधा नहीं पूरा कंप्लीट पैक मार दे रहे हैं। तो आपको याद रखना रत्न, तो आपको याद रखना इसी को हम लोग बोलते हैं क्या, रतनपुर। और ये आदमी क्या करता है, अपने नाम पे एक शहर बसाता है क्या, रतनपुर। और उसी रतनपुर में अब ये रतनपुर बनना स्टार्ट होता है 1045 में, लगभग 5 साल लगता है इसको बनने में, 1050 में ये रेडी। अब जब 1050 में रेडी, आप समझिए जैसे आप एक नया घर ले रहे हो, एक नया घर बनवा रहे हो, तो भाई जब घर बनवाओगे तो आपका या तो पुराना घर होगा या तो आप किसी घर किराए में रह रहे होगे। ऐसा तो नहीं मान लो एक आध दो साल, 5 साल लगा है पूरा रतनपुर को बसाने में। अगर 5 साल लगा तो आप ऐसे क्या 5 साल धूप गर्मी बरसात सब में ऐसी रहोगे क्या? नहीं। तो इन्होंने भी क्या किया था, तुम्मान, तुम्माण से आप लिए क्या, तुम्माण से अपना प्रशासन। <coughs> अच्छा, ये तुम्माण को आप ऐसा भी लिख सकते हैं, तुम्माण। क्लियर जी। तो आपको याद रखना है तुम्माण, इन्होंने भी तुम्माण से अपना क्या किया, प्रशासन का संचालन किया। तो आपको प्रश्न ये पूछता है कि तुम्माण से किसने किसने प्रशासन का संचालन किया? कलिंग राज ने किया, कमल राज ने किया, रत्नदेव ने भी किया। तो आपको एक प्रश्न और पूछता है, ये प्रश्न तो आपको पूछा है, दूसरा प्रश्न इसी में पूछता है कि अंतिम वह कौन सा शासक है जिन्होंने कहाँ पे तुम्माण में प्रशासन किया। तो आपको याद रखना रत्नदेव प्रथम, ये आदमी पांच साल बाद कहाँ पहुंच गया, रत्नपुर। उसी को क्या बोलता था, अपने नाम पे राजधानी बनवाया, एक शहर बसाया। अब एक शहर बसाया, जैसे आप घर बसाते हो तब क्या करते हो जी, कहीं न कहीं एक जगह मंदिर रहेगा, एक फोटो रहेगा जहां पे पूजा करने के लिए। तो भाई ये क्या कर रहा है, अपने राज्य का प्रशासन का संचालन अब कहां से कर रहा है, तुम्माण से, रत्नपुर में। तो अ, क्या करता है कि देवी का स्थापना करता है। वही देवी आपके लिए कौन है, महामाया माता। तो आपको याद रखना महामाया देवी का जो मंदिर है एक हजार पचास ईस्वी में रत्न देव प्रथम के द्वारा क्या किया जाता है, स्थापित किया जाता है। क्लियर जी। प्रश्न वो भी पूछा हुआ है, प्रश्न ये भी पूछा हुआ है। क्लियर जी। और आपको पूछेगा ये जो आपके लिए क्या है, रत्नपुर है, इसी को क्या आपको याद रखना कुबेरपुर की संज्ञा दिया। तो ये प्रश्न आपको पूछता है कि वह कौन सा राजा है जिन्होंने रत्नपुर को या रतनपुर को कुबेरपुर की संज्ञा दिया। तो आपको याद रखना कुबेरपुर की संज्ञा किसके द्वारा, रत्नदेव प्रथम के द्वारा। क्लियर जी। प्रश्न आपको इतने बनते हैं भाई, आप चीजों को छोड़ नहीं सकते, आपको धीरे धीरे पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है। क्लियर। आगे बढ़े क्या, आपको याद रखना बहारेंद्र साय, तो बहारेंद्र साय को अपन पढ़ेंगे। क्लियर जी। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है, जैसे अभी मैं पूछूं आपको राजधानी, आपको मैं चार ऑप्शन देता हूं, आप ये बताइए छत्तीसगढ़ की वर्तमान राजधानी कौन है, छत्तीसगढ़ की वर्तमान राजधानी। ऑप्शन दे रहा हूं भाई, आप मेरे कमेंट करके बताइएगा। मैं जान रहा हूं आधे ज्यादा लोग इसमें भसक जाएंगे, ए बी सी और डी। क्लियर जी। ए लिख रहा हूं मैं रायपुर, दूसरा है नवा रायपुर, तीसरा है क्या नया रायपुर, और चौथा है क्या नवा रायपुर अटल नगर।
आप मेरे एक ऑप्शन ए बी सी डी लिखे या तो सीधा नाम लिख देंगे तो भी चलेगा। मैं इसको नहीं बताने वाला, मैं अगले वीडियो में इसको बता दूंगा। मैं राजधानी बता रहा हूं इसलिए बता दिया। आपको याद रखना लगभग 1050 को छत्तीसगढ़ की पहली राजधानी, क्या बोला आपको मैं, जो रत्नपुर था ये बना छत्तीसगढ़ की पहली राजधानी। तो आपको याद रखना भाई छत्तीसगढ़ की पहली राजधानी कहा जाता था किसको, रत्नपुर को। क्लियर जी। तो अगर रत्नपुर या रतनपुर जो है अगर छत्तीसगढ़ की पहली राजधानी होगी तो ये रायपुर कब हुआ होगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो ये रायपुर हुआ था आपके लिए कब, 1818 में। 1818 में आपके लिए क्या चल रहा था, सूबा प्रशासन चल रहा था। तो यहाँ एक सूबेदार सॉरी अधीक्षक काल चल रहा था 1818 से 1830। कब बोला मैं आपको, 1818 से 1830। इसी टाइम पे अधीक्षक काल चल रहा था। इसी में एक जन आदमी था कौन, एगेन्यू। तो जो एगेन्यू था इन्होंने ही राजधानी परिवर्तन कराया था। प्रश्न आपको ये भी पूछता है कि वह कौन सा अधीक्षक था जिन्होंने क्या किया था, रतनपुर से रायपुर को क्या किया था जी, राजधानी परिवर्तन किया था। क्लियर जी। प्रश्न आपको इतने बनते हैं, आपको लग रहा होगा कि सर पहला प्रश्न है और एक प्रश्न में पंद्रह प्रश्न है। आपको पढ़ा ऐसा ही जाता है, यही टेक्निक है। आप पंद्रह अलग अलग क्वेश्चन पढ़ोगे ना, आपका दिमाग डाइवर्ट होगा। क्लियर जी। तो आप चीज़ों को एक जगह लिखे, वीडियो को एक से दो बार, दो से तीन बार देख ले, लेकिन आपको चीज़ें बने। क्लियर जी। मेरा पढ़ाने का बस वही तात्पर्य होता है, वही औचित्य होता है। क्लियर। आगे बढ़े क्या, तो आपके लिए पहला प्रश्न का आंसर कौन था, रत्नदेव। क्लियर। आगे बढ़े क्या, <coughs> अगला, अब ये है भाई हमारे लिए कौन, रतनपुर की माता। क्लियर जी। तो ये है हमारे लिए कौन, महामाया माता। और आप देखे होंगे कि ये गेट होगा। क्लियर जी। और कौन कौन बिलासपुर कह रहा है भाई मोला बता दो, मैं बिलासपुर में हो सकते थे एक महीना में हूँ, सबको को मिल के चल दूं। क्लियर जी। तो आपको याद रखना है क्या, बिलासपुर। आगे चले जी, अगला याद रखना है कि कलचुरी वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राओं का प्रचलन करवाया। <coughs> ऑप्शन देखो, पृथ्वीदेव प्रथम, जाजल्य देव प्रथम, पृथ्वीदेव द्वितीय, जाजल्य देव द्वितीय। एकदम आसान है। अगर मान लो आपको कोई सोना का बिस्कुट दे दिया, ठीक है जी, कैडबरी मतलब क्या चीज होता है, आप मेरे सर्च करें गूगल में आपको बताएगा कैडबरी एक्चुअल में होता क्या है। जैसे आप कैडबरी डेयरी मिल्क का देखते हैं ना, तो कैडबरी क्या चीज होता है, सोना का बिस्कुट। आप सोना का बिस्कुट कोई आपको दे देगा और फ्री में दे देगा, आप क्या करोगे, जय जय करोगे कि नहीं करोगे? तो आपको याद रखना है जय जय। तो आपको याद रखना है जाजल्य देव प्रथम, द्वितीय के लिए नहीं चलना है आपको, सिर्फ याद रखना आपको जाजल्य देव प्रथम। जाजल्य देव प्रथम वह पहला आदमी था जिन्होंने स्वर्ण मुद्राओं का क्या किया जी, प्रचलन करवाया था। तो आपको याद रखना सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राओं का प्रचलन करने वाले वह पहले कलचुरी शासक थे आपके लिए कौन? जाजल्य देव प्रथम। <coughs> जाजल्य देव प्रथम से चार पाँच छः सात आठ क्वेश्चन बनते, तो आपको याद रखना है जाजल्य देव प्रथम। ये जो जाजल्य देव प्रथम था अपने नाम पे एक शहर का स्थापना किया, वो शहर का नाम क्या है? जाजल्यपुर। तो ये जो वर्तमान आप जाजल्यपुर को देखोगे तो ये आपको दिखेगा किस रूप में? जांजगीर के रूप में। तो आपको याद रखना जांजगीर चांपा जिले में जो आपका जांजगीर एक स्थल है उसी को पहले बोला जाता था जाजल्यपुर। किसके नाम पर? जाजल्य देव के नाम पे। तो आपको याद रखना है क्या किया, शहर का स्थापना। अब देखो भाई ये भी एक शहर का स्थापना किएगा तो कोई ना कोई फिर भगवान की क्या करेंगे, मूर्ति रखेंगे। तो आपको याद रखना इन लोग फिर एक भगवान की स्थापना करेंगे। अब यहाँ पे आएगा क्या, अगर आप जांजगीर गए होगे तो यहाँ क्या मिलता है जी, विष्णु मंदिर। तो आपको याद रखना है विष्णु मंदिर, या इसी की बोलते हैं नकटा मंदिर। ठीक है जी, तो आपको याद रखना है क्या, विष्णु मंदिर या नकटा मंदिर। अगर मैं छत्तीसगढ़ में पूरा मंदिर घूमा हूं उसमें मेरे दो मंदिर बहुत पसंद, और दोनों मंदिर आज आपको मैं दिखाऊंगा। उसमें एक मंदिर है कौन सा, विष्णु मंदिर। क्लियर जी? <clears throat> अच्छा इसमें नहीं है क्या? देखिए अगर आप देखोगे तो ये वाला, ये जो आपके लिए क्या दिख रहा है, स्थापत्य कला दिख रहा है, एक मंदिर दिख रहा है, यही मंदिर है दूसरे नंबर का मंदिर आपके लिए क्या, विष्णु मंदिर। कहाँ का, जांजगीर का, जांजगीर चांपा का बहुत सुंदर मूर्ति है। आप अगर जाओगे देखोगे तो आपको बहुत सुंदर लगेगा। और दूसरा एक और मिलेगा कौन सा, नारायण पाल मंदिर। नारायण पाल मंदिर भी है, आपको दिखाऊंगा आगे मैं। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, तो हम चल रहे हैं किसके लिए, क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए। आपको याद रखना है जाजल्य देव। अगर आप जय जय कर रहे हो, <coughs> अभी चल रहा है आपके लिए सावन, तो सावन में किसकी पूजा होती है भाई, याद रखना शंकर भगवान का किस दिन रखते हैं। अब आपको ऐसे लगेगा सर ये सब का हमारे पढ़ने से क्या लेना देना, मेरा कंसेप्ट ताबड़तोड़ रहता है, अगर आप चीजों को पढ़ते पढ़ते जाएंगे तो आपको याद होगा। आपको याद रखना जाजल्य देव प्रथम यही वो व्यक्ति है। अब क्या करता था, शंकर भगवान का बहुत बड़ा भक्त था, तो शंकर भगवान किस दिन रखते हैं, सोमवार को। तो आपको याद रखना सोमेश्वर देव। तो सोमेश्वर देव नाम का एक क्या था, छिंदक नागवंशी राजा।
इसके ऊपर क्या करता है, आक्रमण करता है। अब ये जो क्या था, सोमेश्वर देव थे। ये सोमेश्वर देव को आपको याद रखना बस्तर का सबसे प्रतापी राजा था। तो बस्तर का सबसे प्रतापी राजा सोमेश्वर देव प्रथम, छिंदक नागवंशी राजा। ये पेपर में बार बार पूछा जाता है कि जाजल्य देव प्रथम के ऊपर कौन सा राजवंश का आपका राजा क्या किया था, आक्रमण। याद रखना छिंदक नागवंशी राजा। अगर पूछेगा नाम तो बताएंगे आप कौन, सोमेश्वर देव। तो आपको याद रखना सोमेश्वर देव भाई छिंदक नागवंशी राजा थे, इन्होंने उसके ऊपर क्या किया, आक्रमण। आप समझिए ये आपके लिए छत्तीसगढ़, क्लियर जी। ये आप छत्तीसगढ़ देखोगे, ये ऐसा, ये केवल बस्तर एक छोटा सा यहाँ पे रह रहा है, कौन आपके लिए, सोमेश्वर देव। और उसके ऊपर में पूरे चारों संभाग में कौन है आपके लिए, जाजल्य देव प्रथम। अब इसको भयंकर बढ़ा चढ़ा दिए रहते हैं। अगर पूरे छिंदक नागवंशी राजाओं में देखोगे तो सर्व प्रतापी, सर्व बलवान और सबसे प्रतिष्ठावान हमारे पास एक राजा है कौन, सोमेश्वर देव। इसको भारी चढ़ा दिए होंगे। जैसे रात में आप देखोगे दोस्त, दोस्तों के साथ बैठ जाओगे, दोस्त एक से एक बात बताएंगे, आपको लगेगा आप दुनिया के सर्वश्रेष्ठ आदमी हो, और उनको आपसे चाहिए थोड़ा सा, और वो आप पिला रहे हो पिला रहे हो, वो आपको चढ़ा रहा है चढ़ा रहा है। हो सकता है सोमेश्वर देव का ऐसी चढ़ा दिए होंगे। ये आदमी आए किसके पास, जाजल्य देव के पास, और ये जाजल्य देव इसको रमंज देता है पूरा, इसको तो कैद करता है, इसके साथ पूरे इसके फैमिली को, डौकी लइका दाई दादा सबको क्या कर लेता है, किडनैप कर लेता है अपने पास, और भारी कोड़े मरवाता है। बोल who is the best, who is the best, who is the best. फिर ये बोलता है भैया ईस्ट और west, Jajalya is the best. ये है कौन आपके लिए, सोमेश्वर देव। याद रखना जाजल्य देव, क्लियर जी। लेकिन जब आप सोमवार को जाते हो, आए बाएं भीड़ आए बाएं भीड़, तो आप अपने पाली का इंतजार करते हो कि नहीं, आप अपने बारी का इंतजार करते हो कि नहीं? तो आपको याद रखना पाली, <coughs> पाली कहाँ पड़ता है आपके लिए, कोरबा में। तो आपको याद रखना पाली का शिव मंदिर। तो आपको अगर पूछेंगे कि पाली का शिव मंदिर का जीर्णोद्धार या पुनरुद्धार अगर कौन करवाया है, तो आपको याद रखना है कौन, जाजल्य देव प्रथम। पाली कोरबा का जो शिव मंदिर है, प्राचीन शिव मंदिर है, अगर आप बिलासपुर रतनपुर होके कहाँ जाओगे, चैतुरगढ़ जाओगे, तो आपको रोड में ही राइट साइड में मिलेगा एक मंदिर जिसे हम क्या बोलते हैं, पाली का शिव मंदिर। इस पाली के शिव मंदिर का जीर्णोद्धार कराए थे कौन, जाजल्य देव प्रथम। देख रहे हो जी प्रश्न आपको कितना सारा बनता है। अगर पूछेगा पेपर थोड़ा और हार्ड हुआ तो ये जो स्वर्ण मुद्राओं का क्या किया था, प्रचलन कराया था, इसमें किसके चित्रों का अंकन था, तो आपको याद रखना है क्या, गज शार्दुल।
तो आपको याद रखना जी <coughs> गज शार्दुल का क्या था? अंकन था। किसमें? सिक्कों में। सब प्रश्न पूछे हुए हैं, तो आपको याद रखना है जाजल्यदेव प्रथम वो पहला कलचुरी शासक जिन्होंने स्वर्ण मुद्राओं का क्या किया? प्रचलन करवाया, अपने नाम पे एक शहर की स्थापना कराई जिसे क्या बोल रहे हैं? जांजगीर। आपको याद रखना विष्णु मंदिर जिसे हम क्या बोलते हैं? नकटा मंदिर। आपको याद रखना सोमेश्वर देव एक छिंदक नागवंशी क्या था? राजा था जो इसके ऊपर आक्रमण किया। उसके बाद याद रखना पाली, पाली क्या याद रखना? पाली के शिव मंदिर का क्या कराया? जीर्णोद्धार कराया। आपको याद रखना गज शार्दुल, गज शार्दुल का क्या किया था? अपना जो सिक्का चलवाया था उसी में उसका अंकन कराया था। क्लियर जी? आपको एक नाम याद रखना है क्या? जाजल्यदेव प्रथम। आपको याद रखना है जाजल्यदेव द्वितीय। यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछेगा, प्रश्न आपको इन दोनों जगह से भी पूछेगा, लेकिन उसके लिए अलग प्रश्न बनाए, अलग जगह पढ़ेंगे। अभी जाजल्यदेव पढ़ रहे हैं तो जाजल्यदेव पढ़ लेते हैं। ये जाजल्यदेव द्वितीय है तो उसको जे जे टू बोल सकता हूँ क्या मैं, या ऐसे बोल सकते हैं जे जे टू। क्लियर जी? तो आपको याद रखना एक तो ये खुद जाजल्यदेव और ये दूसरा जाजल्यदेव से याद रखना जय सिंह। तो आपको याद रखना दूसरे जैसे जय सिंह, जय सिंह नाम का एक क्या था? कलचुरी शासक था। अब ये जो जयसिंह नाम का कलचुरी शासक था, चूंकि ये कहाँ के थे? त्रिपुरी के, ओरिजिनल यहाँ के नहीं थे। लेकिन भाई कोई आदमी अगर एक जगह रह गया है और साल डेढ़ सौ साल रह चुका है और पूरे छत्तीसगढ़ इनके हाथ में है, रत्नपुर को, रतनपुर को अपना क्या बना चुके हैं? पूरे छत्तीसगढ़ की पहली राजधानी बना चुके हैं। तो अगर भाई पूरा छत्तीसगढ़ इनके पास है तो ये उन लोग का क्यों सुनेंगे? तो जब नहीं सुनते हैं तो कलचुरी शासक जैसे ये कहाँ का था? त्रिपुरी का, उनके द्वारा हमला किया जाता है किनके ऊपर? जाजल्यदेव द्वितीय के ऊपर। तो आपको ये पूछता है कि जाजल्यदेव द्वितीय के ऊपर कौन सा <coughs> शासक या कौन सा राजा या कौन से जगह का राजा आपको क्या किया था? हमला किया था। आपको याद रखना जाजल्यदेव द्वितीय। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? आपको प्रश्नों का क्रम याद रखना है, कैसे कैसे प्रश्न पूछ रहे हैं ये याद रखना है। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? अगला याद रखना है हमको ये कि मुगल दरबार में आठ वर्षों तक, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आठ वर्षों। सबसे पहले मुगल दरबार में आठ वर्षों तक कौन सा कलचुरी शासक उपस्थित रहा जिनकी जानकारी तुज-, तुजुक ए जहांगीरी से प्राप्त होता है। एक जन आदमी था, <coughs> एक मुगल शासक था, जहां पाए वहां गिर नाम है उसका जहांगीर। वो जो जहांगीर था उसके नाम पे एक आत्मजीवनी था, उसका क्या है, एक कथा है, तो आत्मकथा है और नाम क्या है उसका? तुजुक ए जहांगीरी। उसी में छत्तीसगढ़ में प्रशासन करने वाले एक राजा की जानकारी मिली है और वो राजा हूं मैं, कोमल सर। तो कोमल सर मतलब क्या याद रखना है? कल्याण साय। तो आपको याद रखना है आंसर कल्याण साय। कल्याण साय से आपसे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, ध्यान से देखिए। <coughs> अब बोल रहे <coughs> आंसर तो आपको पता चल गया। सबसे पहले वो पूछेगा कि आप पढ़े हो इसको कि गोपल्ला गीत बोलते हैं ना जी, गोपल्ला गीत, तो गोपल्ला गीत में किस कलचुरी राजा के बारे में जानकारी मिलती है, आपको याद रखना है क्या? तो आपको याद रखना है कल्याण से गोपल्ला गीत में जानकारी प्राप्त होती है भाई। क्लियर? <coughs> अगर आप राज्य को बोल रहे हो छत्तीसगढ़, अगर आप राज्य क्या बोल रहे हो छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ को छत्तीसगढ़ों में विभाजन कराने वाला आदमी भी कौन था? कल्याण से। आप कल्याण शाह कहानी सुनोगे तो छत्तीसगढ़ को छत्तीसगढ़ों में विभाजित करवाया। तो आपको एक राजा का, एक शासक का नाम याद रखना, नाम क्या है उनका? कल्याण शाह। अब ये कैसे कराए, देखिए <clears throat> ये गए थे, अब इनके पास जो जहांगीर के लोग थे वो क्या राजस्व वसूली करने के लिए आए। ये बोला कि ये बार पैसा नहीं दे पाऊँ मैं, मोर जगह अच्छा से नहीं है, मोर किसान मोर जगह धान नहीं हो। अब बोलते थे मोर जगह मुंह जोरी करबे तोला सीधा दिल्ली में पेशी, दिल्ली में पेशी होती है किनके सामने में? जहांगीर के सामने में। अब जहांगीर बोलता है इसको 8 साल रखो, पहले बोलता है इसको कैद कर दो, अब वो फिर कुछ बोला होगा, फिर मुंहजोरी, ये मुबाड़ी है, मुबाड़ी मुबाड़ी काम कर रहा है करके अंदर करवा देता है। इधर घर वाले 1 साल इंतजार, 2 साल इंतजार किए, 3 साल इंतजार किए, 4 साल इंतजार किए, धोनी वर्ल्ड कप दिला चुका है। अब बोल रहा है अगला वर्ल्ड कप, फिर एक वर्ल्ड कप आ गया, फिर धोनी दूसरा वर्ल्ड कप जीता चुका, अब लड़का नहीं आएगा। अब 2008, 8 साल बोला मैं, धोनी फिर एक वर्ल्ड कप जितवाने वाला है, तब ये आदमी बोल देता है कि मैं आ जाता हूँ। तब क्या करता है, एक डील करता है कि 1 लाख रुपए दूंगा और 80 हाथी का डील होता है, क्योंकि दिल्ली में हाथी नहीं होता और हाथी मिलता कहाँ आपको? उड़ीसा में। तो छत्तीसगढ़ के जस्ट बाजू में आपको क्या मिलेगा? उड़ीसा। तो उत्कल के 80 आपके हाथी का डील करता है जहांगीर के साथ और 1 लाख रुपया कैश, और वापिस आ जाता है कौन? कल्याण शाह। कल्याण शाह घर वापिस आया, I am back बोल के, घर वाले इधर पीतर खा दिए हैं, सब टेंशन में, भूत आगे भूत आगे। बोलता है मैं भूत नहीं हूं, मैं जिंदा हूं करके। तो जब वो आदमी वापस आता है तो जो क्या थे मुगल थे, पूरे भारत में जिनका विस्तार था, अगर 8 साल उनके प्रशासन को देखे होंगे तो इन्होंने ही मिस्टर चिस्म, मिस्टर चिस्म या मिस्टर चिसम, आप जो बोलो मिस्टर चिस्म या मिस्टर चिसम, ये क्या था? अंग्रेजी अधिकारी था। अंग्रेजी अधिकारी के सहायता से छत्तीसगढ़ को छत्तीसगढ़ों में क्या किया? बांटा। अब ये छत्तीसगढ़ कहाँ बांटा? शिवनाथ नदी के, जो आपके पास शिवनाथ नदी है ना, उसके ऊपर और नीचे, मतलब उत्तर और दक्षिण। तो शिवनाथ नदी के उत्तर में 18 गढ़ और शिवनाथ नदी के नीचे 18 गढ़, उसी को बोला बाद में क्या? छत्तीसगढ़। आदमी का नाम याद रखना है क्या आपको? कल्याण साय। अगर आपको पूछेगा राजस्व जमाबंदी प्रणाली, तो उसके भी प्रणेता या फिर उसके भी सूत्रधार आपके लिए कौन है? कल्याण साय। क्लियर जी, याद रखना है राज सिंह, याद रखना सरदार सिंह, दोनों की कहानी आपको आगे बताता हूं। क्लियर, यहां तक तो आपको ये प्रश्न बनते हैं कहां से? कल्याण साय से। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या? <coughs> अगला याद रखना है, किस कलचुरी शासक ने सकल कोसलाधिपति की उपाधि धारण की थी? जब मैंने आपको बताया था सकल कोसलाधिपति, एकदम इंपॉर्टेंट प्रश्न, एकदम इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है। तो सबसे पहले याद रखना सकल संपूर्ण कोसल, कोसल मतलब क्या बोला था? उत्तर कोसल, दक्षिण कोसल, दक्षिण कोसल में क्या शामिल होता था? छत्तीसगढ़, मतलब छत्तीसगढ़ के बाहर भी क्या रहा होगा? विस्तार। अधिपति मतलब होता है स्वामी, मतलब पूरे किसका? कोसल का स्वामी। अगर ये उपाधि धारण किया होगा मतलब ये आदमी का आप वर्चस्व देखो। तो पहले ती से बताया था कौन आपके लिए? तीवर देव। अब ये तीवर देव कौन था भाई? पांडुवंशी था। बताया था कि नहीं बताया था आपको? यहां से <clears throat> एक प्रश्न पूछता है छत्तीसगढ़ कि जो ये तीवर देव था ये किसका अनुयायी था? ये परम भागवत को मानता था, नाम क्या है इसका? महाशिव तीवर देव। तो ये क्या था? परम भागवत था या परम महेश्वर? ये आपको बताना है भैया। मैं रोज कुछ ना कुछ प्रश्न पूछूंगा, मैं भी तो देखूं आप पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो ईमानदारी से। तो आपको याद रखना है किसके अनुयायी थे, परम भागवत के या परम महेश्वर के, आपको याद रखना। दूसरा ये, ये आपको बस पति वर्ड याद रखना, तो ती से याद रखना तीवर देव, और प से याद रखना आपको इधर क्या? पृथ्वी देव। तो आपको याद रखना है क्या? पृथ्वी देव प्रथम, ये सही जवाब है। तो पृथ्वी देव प्रथम जो थे इन्होंने सकल कोसलाधिपति की क्या की थी? उपाधि धारण की थी। माना यह जाता है कि लगभग इन्होंने इक्कीस हजार गांवों को क्या किया था? जीता था। और अभी आपको बता देता हूं 2022 के कंडीशन में कि छत्तीसगढ़ में टोटल ग्यारह हजार छह सौ चौसठ क्या है जी? ग्राम पंचायत है, और लगभग बीस हजार गांव हैं।
अभी अभी 2022 की स्थिति में लगभग बाईस बीस हजार गांव, और उस टाइम में इन्होंने क्या किया था, इक्कीस हजार गांव जीता था। जब गांव रहे भी कम होंगे तो ऐसे एक व्यक्ति कौन है, पृथ्वीदेव प्रथम। तो आपको याद रखना संपूर्ण कौशल को जीतेगा मतलब पूरा पृथ्वी जीत देगा करके, लेकिन पहला आदमी को याद रखना। तो आपको याद रखना कौन, पृथ्वीदेव प्रथम, जिन्होंने क्या किया था, सकल कौशलाधिपति का उपाधि धारण किया था। आगे चले क्या जी, तो आपको याद रखना ये <clears throat> रत्नदेव द्वितीय, पृथ्वीदेव द्वितीय, ये आगे चलेंगे। मैंने इसको क्वेश्चन नंबर टेन में डाला हुआ है, तो दसवें क्वेश्चन में देखेंगे। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या। अगला याद रखना है हमको कौन सा, छत्तीसगढ़ का खजुराहो के नाम से सुप्रसिद्ध भोरमदेव मंदिर का निर्माण किसने करवाया। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप देखे होंगे बहुत बार बहुत बार पूछा जाता है। तो आपको सबसे पहले तो देखना चाहिए कि ये भोरमदेव मंदिर है क्या। तो ये देखिए भाई, ये है छत्तीसगढ़ का खजुराहो, इसी को बोला जाता है आपके लिए क्या, भोरमदेव मंदिर। भोरमदेव मंदिर तो आपको याद रखना है भाई भोरमदेव मंदिर। तो भोरमदेव जो मंदिर है ये किसका है ये याद रखना। यहाँ आप अंदर में जाओगे इस साइड से तो आपको क्या मिलेगा, एक शिवलिंग मिलेगा। ये जो शिवलिंग है इसको क्या माना जाता है भाई, इनको माना जाता है क्या, आदिवासी देवता। और आप ये बताइए मेरे कमेंट करके कि जो मैकल पर्वत है, जो कबीरधाम है, वहाँ कौन सी विशेष पिछड़ी जनजाति निवास करती है, आप कमेंट करके बताए भाई। तो आपको याद रखना है भाई ये हमारे लिए क्या, छत्तीसगढ़ का खजुराहो, जिसे हम क्या बोलते हैं, भोरमदेव। अब इसका कंसेप्ट समझिए कि इसको छत्तीसगढ़ का खजुराहो क्यों बोलते हैं। प्रश्न में वही पूछा है ना, छत्तीसगढ़ का खजुराहो। तो आपको छत्तीसगढ़ का खजुराहो ये तो पता है कि भोरमदेव मंदिर को बोलते हैं, लेकिन क्यों बोलते हैं ये इंपॉर्टेंट है। ये है भाई ओरिजिनल खजुराहो। इसको क्या किए थे, चंदेलवंशी, चंदेलवंशी शासकों ने क्या किया था, इसका निर्माण करवाया था। और इसका जो डिजाइन है और इसका जो डिजाइन है लगभग सिमिलर है। जैसे मान लो आपके कोई बड़े पापा है, चाचा है, कक्का है, मामा है, कोई भी हो, अगर वो अच्छा घर बनाया है और लो बजट में बनवाया है और बेस्ट बनवाया, आपको अगर घर बनवाना है आप उसको पूछोगे कि हाँ भाई काकर से बनवा रहे, कौन बनवाई से, कैसे डिजाइन बना। मान लो आपको उसका डिजाइन एकदम परफेक्ट लगा, वो आपको एकदम एज इट इज वैसी बनवाना है, तब क्या करोगे, आप उसको बुलाओगे। अब चूंकि मध्य प्रदेश से टूट के क्या बना है आपके लिए छत्तीसगढ़, और ये जो आपका खजुराहो है एक्चुअल में कहाँ है भाई, एमपी में। तब क्या किया गया, वहां के जो कारीगर थे उनको बुलाया गया, क्लियर जी, और वही आके क्या किए, इसको बनाए। तो ये एकदम ऐसा दिखता है और इसका जो स्थापत्य कला का जो नमूना है, जो डिजाइन है, लगभग वैसे ही आपके लिए कौन सा, भोरमदेव। इसीलिए इस खजुराहो के तर्ज पे इस भोरमदेव मंदिर को क्या बोला जाता है जी, छत्तीसगढ़ का खजुराहो। तो आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ का खजुराहो किसको बोलते हैं? भोरमदेव मंदिर को बोलते हैं। क्लियर जी? यहाँ के अंदर में आप जाओगे गर्भगृह में तो वहां एक शिवलिंग है, उसी शिवलिंग को बोला जाता है कि आपके लिए आदिवासी देवता। आपको याद रखना <coughs> ये गांव, गांव का नाम पूछेगा, देखो ये आजू बाजू में चौरा बना है क्या, तो आपको याद रखना है चौरा गांव। तो आपको याद रखना है भाई चौरा गांव, इसी चौरा गांव में है आपके लिए कौन सा, ये भोरमदेव मंदिर। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है चौरा गांव। क्लियर जी? कब बना ये पूछ देगा, तो आपको याद रखना है एक जन आदमी का नाम। सबसे पहले तो आप आंसर ले लो किसको, गोपाल देव। ये जो गोपाल देव है <clears throat> आप गोलमाल पिक्चर देखे हो, गोलमाल में एक जन गोपाल रहता है ना, उस गोपाल का फेवरेट आपके लिए खिलाड़ी है कौन, महेंद्र सिंह धोनी। तो महेंद्र सिंह धोनी का जर्सी का आप नंबर बताएं, कितना नंबर होता है आप बताएं ना, सेवन। चाहे आप रोनाल्डो का ले लो, चाहे आप सान पोलोक का ले लो, चाहे आप किसका ले लो, महेंद्र सिंह धोनी सेवन नंबर का जर्सी। सेवन के बाद क्या आता है एट, एट के बाद क्या आता है नाइन, और नाइन के बाद क्या आता है टेन। तो एक हजार नवासी ईस्वी में गोपाल देव नाम का एक छिंद सॉरी फणी नागवंशी, तो आपको याद रखना फणी नागवंशी एक शासक था, इन्होंने ही क्या किया, छत्तीसगढ़ में भोरमदेव मंदिर का निर्माण कराया, उसी को ही क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का खजुराहो। मान लो आपको पूछेगा कि ये क्या अकेला बनवाया था, नहीं भाई, उस टाइम पे एक जन और आदमी था तो इसका सहयोगी। मान लो आपको पेपर में नहीं दिया किसको, गोपाल देव, और आपको आंसर दे दिया इसी के ऑप्शन में, क्या विकल्प में, लक्ष्मण देव राय। तो अगर आपको ये ऑप्शन में नहीं दिया रहेगा गोपाल देव और ऑप्शन में आपको लक्ष्मण देव राय लिया रहेगा, तो आपको आंसर लेना है लक्ष्मण देव राय, क्योंकि लक्ष्मण देव राय सहयोगी था किसका, गोपाल देव का। क्लियर जी? तो आपको समझना है इस बात को। आगे चले क्या, रामचंद्र देव, मोनिंग देव, विलासतुंग, सबके बारे में हम चर्चा करेंगे, ये दोनों को तो हमको पढ़ना ही। बात कर लेते हैं विलासतुंग, इसके बारे में मैंने पिछले प्राचीन छत्तीसगढ़ के इतिहास में चर्चा किया था, आप इसको बताएं। ये जो विलासतुंग है ये आपके लिए क्या है, नल नागवंशी है भाई, है कि नहीं? तो ये क्या किया था राजीव में, राजीव में क्या किया था, राजीव लोचन मंदिर, राजीव लोचन मंदिर का क्या किया था, निर्माण करवाया था। कब करवाया था ये बताइए, मैं लास्ट क्लास में आपको बता चुका हूं कब कराया था। मैं आपको 700 शुरू में बता देता हूं, आगे आपको बताना है कि 700 से कब तक निर्माण करवाया था। क्लियर जी? याद रखना है आपको क्या, एक मंदिर जिसे हम क्या बोल रहे हैं, राजीव लोचन मंदिर। और ये किसका मंदिर है ये भी आप मेरे कमेंट करके बताइए। शिव मंदिर है, विष्णु मंदिर है, लक्ष्मण मंदिर है, माता मंदिर है, पिता मंदिर है, कोई भी मंदिर है, आप बताएंगे कि कौन सा मंदिर है। क्लियर? आगे बढ़े क्या जी, अगला याद रखना है हमको क्या, <clears throat> देखिए ये चीज तो मैं बता चुका था, आगे चले क्या जी। अच्छा मान लो अगर आपको पूछे कि इसका शैली कौन सा है तो आप बताएंगे कौन से शैली का है, नागर शैली का। अगर आपको पूछेगा किस पत्थर से निर्मित है, ये आपको दिखाई पड़ रहा है भाई, बताइए ये बना हुआ है किससे, बलुआ पत्थर से। अगर मैं आपको पूछूंगा कि भारत में अगर पर्वत श्रृंखला है, आपके पास हिमालय है, आपके पास सतपुड़ा है, आपके पास अरावली है, आपके पास विंध्यन पर्वत श्रृंखला है, आप जाओगे तो इधर साउथ में आपको पड़ेगा क्या, पश्चिमी घाट। तो अगर इतने सारे आपके पास क्या पर्वत श्रृंखला है तो किस पर्वत श्रृंखला से बलुआ पत्थर का क्या होता है, खनिज के रूप में निकाला जाता है, उसका दोहन किया जाता है। आप कमेंट करके मुझे बताएं भाई, अगर आप पढ़ रहे हो क्या जियोग्राफी तो आपको पता होगा। आगे बढ़े क्या, अगला बढ़ना है हमको, तो अगला ये है <clears throat> ये आपके लिए क्या, मड़वा महल। मड़वा महल के बारे में अगला क्वेश्चन आएगा। देखिए आपके लिए है, कलचुरी राजकुमारी अंबिका देवी का विवाह किस शासक के साथ हुआ था? गोपाल देव। तो देख चुके हैं क्या, भोरमदेव। भोरमदेव की क्या किया था जी, स्थापना करवाया था। कब कराया था? 8, 9, 10 ईस्वी में। क्लियर, आपको याद रखना रामचंद्र देव। तो राम भगवान <coughs> सीता माता, अब ये सीता माता हमारे लिए कौन है भाई, राजकुमारी अंबिका देवी। आप इसका स्टोरी सुनो, ये जो अंबिका देवी है, ये जो अंबिका देवी है ये आती है भाई कहाँ पे, भोरमदेव मंदिर घूमने के लिए। और ये गोपाल देवी इसको एकदम जबरदस्त तरीके से तैयार तैयार करके मीनाक्षी ब्यूटी पार्लर से लेके मंगवाता है। ये आदमी बढ़िया ऋतिक रोशन टाइप का वहीं खड़ा है। अंबिका देवी आई, मंदिर का दर्शन करी, एकदम बाहर में खड़ा है आपके लिए कौन सा, रामचंद्र देव। दोनों का शादी उम्र हो गया है। अंबिका देवी को पसंद आ जाता है कौन, रामचंद्र देव। लेकिन ये जो रामचंद्र देव है ये कौन है आपके लिए, फणी नागवंशी। ये फणी नागवंशी राजा है भाई। और ये क्या है आपके लिए, कलचुरी की राजकुमारी। अब मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा और चीज, कलचुरी मतलब क्या है, आपके ऊपर के चार संभाग, मतलब पूरा दुर्ग इनका है, दुर्ग संभाग, पूरा रायपुर संभाग इनका है, आपके लिए बिलासपुर संभाग इनका है, पूरा सरगुजा संभाग इनका है। अब ये जो फणी नागवंशी, इनका केवल एक ठो जिला है, जिला में कौन सा, कबीरधाम जिला। कबीरधाम भी जिला में देखोगे कौन सा जगह आपके लिए, कवर्धा। कवर्धा बस में बैठे हैं ये। अब दोनों क्या होता है भाई, शादी का मन करता है, शादी कर लिए। लेकिन अंबिका देवी क्या करती है, एक कंडीशन रखती है, मैं दहेज वहेज नहीं दूँ। अब ये आदमी जान चाहता है भाई दहेज में मेरे को मिलेगा पूरा छत्तीसगढ़, तो मैं क्यों शादी नहीं करूं, जो जो टर्म एंड कंडीशन बोलेंगे सबको मैं स्वीकार लेता हूं करके कौन बोल देता है, रामचंद्र देव। सबसे पहले ये बोलती है कि मेरे का अगर शादी करना है तो एक महल में मैं शादी करूंगी। तो उसके नाम पे एक महल में जो शादी करते हैं उसी महल को बोलते हैं क्या, मड़वा महल। तो ये जो आपको महल दिखाई दे रहा होगा, अभी आपको खंडहर टाइप का दिख रहा है भाई, लेकिन उस टाइम पे एक महल हुआ करता था। तो ये जो महल दिख रहा है, ये महल दिख रहा है, यही है आपके लिए क्या, मड़वा महल। <coughs> आपको बार बार पूछा जाता है कि जो आपके लिए क्या मड़वा महल है, इस मड़वा महल का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था भाई? तो आपको याद रखना मड़वा महल का निर्माण करवाया गया था किसके द्वारा, आपके लिए रामचंद्र देव के द्वारा। किसके लिए किया गया था, अंबिका देवी से जब इसका विवाह होने वाला था तब कराया गया था। अब आपको पूछेगा सन, थोड़ा गदबदा जाओगे सर कैसे याद होगा, कैसे याद होगा, कोमल सर बैठे, टेंशन नहीं लेना। शादी टाइम बता रहा हूँ, शादी टाइम था कितना, एक बज के उनचास मिनट। कितना बोला मैं, एक बज के उनचास मिनट। अगर ये दोपहर के एक बजे है तब इसी को हम लोग क्या बोल सकते हैं, तेरह बज के उनचास मिनट। आपको याद रखना है क्या, तेरह सौ उनचास ईस्वी में आपके पास मड़वा महल क्या होता है, निर्मित होता है। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है मड़वा महल। आगे चलते हैं, अब आपको एक और महल दिख रहा है, ये इस महल को बोला जाता है छेरकी महल। तो आपको याद रखना है छेरकी महल। ये जो अंबिका देवी है ये बोलती है क्या कि मैं आपको क्या नहीं दूंगी, दहेज नहीं दूंगी, वधु मूल्य नहीं दूंगी करके। तब वो बोलती है हमारे घर के मन तुम ला छेरी पार्टी दी, बोकरा पार्टी दी। तो याद रखना वो छेरी के जगह में आपको स्टोरी याद रहेगा, चीजें याद रहेगी दो सौ प्रतिशत। तो आपको याद रखना छेरी, तो आपको याद रखना छेरकी महल, आपको याद रखना मड़वा महल, और आपको याद रखना है क्या, भोरमदेव। ये तीनों के तीनों जगह एक गांव पे है, चौरा गांव। अब किसी के दिमाग में आ रहा होगा कि सर जो मड़वा महल है, जो जो छेरकी महल है, वो दोनों छपरी ग्राम में। आप अगर कबीर धाम के हैं तो आपको पता है, लेकिन पीएससी और vyapam अगर आंसर लेता है किसको, चौरा गांव को, किसका किसका, भोरमदेव मंदिर का, आपको मड़वा महल का, और आपको किसका, छेरकी महल का। तो आपको अपना दिमाग नहीं लगाना है भाई, आपको पेपर निकालना है। अगर वो आंसर ले रहा है चौरा गांव तो आपको भी लेना है चौरा गांव। आप बिल्कुल ये दोनों में नहीं बोलेंगे कि सर ये छे किस में है, छपरी ग्राम। मैं भी घूमने गया हूँ, मेरे को भी पता है, लेकिन मैं आपको मिसगाइड नहीं करूंगा। आंसर वो लेता है चौरा गांव, चाहे पूछे भोरमदेव, चाहे बोले मड़वा महल, चाहे बोले छेरकी महल, तीनों का आंसर है क्या, चौरा गांव। तो आपको आंसर लेना है चौरा गांव। ये जो तीनों मंदिर है, ये तीनों मंदिर आपके लिए क्या है, शिवालय है। तो ये तीनों तीनों क्या है, शिव मंदिर है। तो आपको याद रखना शिव मंदिर, आपको याद रखना है क्या, चौरा गांव। क्लियर जी? आगे आज बढ़े क्या, तो आपको ये रामचंद्र देव क्लियर हुआ क्या, तो आपको याद रखना है रामचंद्र देव। आपको याद रखना है मोनिंग देव। ये जो मोनिंग देव था, यहां से भी प्रश्न पूछता है, अंतिम फणी नागवंशी शासक था भाई। क्लियर जी? तो आपको याद रखना अंतिम फणी नागवंशी शासक कौन था? मोनिंग देव। आपको याद रखना हरिश्चंद्र। ये हरिश्चंद्र कौन है? ये है आपके लिए छिंदक नागवंशी राजा। तो आपको याद रखना छिंदक नागवंशी राजा इसके ऊपर हमला करता है, आक्रमण करता है काकतीय वंशी शासक। नाम क्या है भाई? काकतीय नागवंशी, सॉरी काकतीय वंशी शासक का नाम मैं आपको बताया था जब सबसे पहला प्रश्न कि काकतीय वंश का संस्थापक कौन था, ये थे भाई आपके लिए कौन? अन्नम देव। तो अन्नम देव क्या करता है, ये आपके जो हरिश्चंद्र है इसके ऊपर आक्रमण करता है और अपने किसका आ, क्या बोलते हैं राजवंश का क्या करता है जी, स्थापना करता है। आपको ये जो आपके लिए क्या है वंश है, यहाँ से आपको एक प्रश्न और पूछ सकते हैं। आगे देखते हैं उसको क्या पूछेगा। आगे बढ़े जी। अब आपको पूछ रहा है राज्य में कौन सा राजवंश भगवती पुरेश्वर की उपाधि धारण करता है? <coughs> नल नागवंश। इसमें तो आप किसको पढ़े थे? व्याघ्र राज आप पढ़े हो इसी में, वराह राज आप इसी में पढ़े हो क्या? अर्थपति। मैं आपको पहले में सब बता दिया हूँ भाई, पहले वीडियो में प्राचीन छत्तीसगढ़ का वीडियो बताया था, उसमें बताया था व्याराग आपके लिए व्याघ्र राज। उसके बाद आपको याद रखना अर्थपति, इसी में हम लोग पढ़े थे क्या? भवदत्त वर्मन, ये सब पढ़ चुके हैं ना। इसी में थोड़े देर पहले पढ़े कौन? विलास तुम। ये कोई धारण नहीं करते थे भाई क्या? भगवती पुरेश्वर। आपको याद रखना फणी नागवंश। अभी तो पढ़ रहे हैं क्या ये नल नागवंश, ये कहाँ पे रहते थे? पुष्करी पे। क्लियर जी? ठीक है, आगे चले क्या। <clears throat> उसके बाद याद रखना है आपके लिए क्या? फणी नागवंशी। तो ये जो फणी नागवंशी है ये कहाँ पे रह रहे हैं आपके लिए? कबीर धाम। अब आप बोल रहे हो सर ये क्यों बता रहे हो? इसके लिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछता है। छिंदक नागवंशी राजा, इनको बोला जाता है चक्रकोट, या इन्हीं को बोला जाता है भ्रमरकोट, सॉरी भ्रमरकोट, या इसी को बोला जाता है क्या? बस्तर के नागवंशी, बस्तर के नागवंशी। ये तीनों रूप में देगा, अगर चौथा रूप देगा तब वो देगा क्या? छिंदक नागवंशी राजा। ये जो छिंदक नागवंशी आपको चार रूपों में पूछेगा, चाहे भ्रमरकोट के नागवंश पूछे, चक्रकोट के नागवंश पूछे, बस्तर के नागवंश पूछे, ये तीनों की तीनों क्या है? छिंदक नागवंशी राजा। और यही जो छिंदक नागवंशी राजा होते थे वही भगवती पुरेश्वर की क्या करते थे? उपाधि धारण करते थे। तो आपको याद रखना बस्तर के छिंदक नागवंशी राजा भगवती पुरेश्वर की उपाधि धारण करते थे। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? अगला याद रखना है आपको अगला प्रश्न। देखिए यहां से आपको बहुत सारे प्रश्न बनेंगे, ये प्रश्नों को आप यहीं पे डील करना चाहेंगे तो कर सकते हैं बिल्कुल। देखिए भाई आपका ये जो क्या है, एक जगह है बारसूर, बारसूर है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बता देता हूं आपको बारसूर। ये देखिए अगला आपके लिए जो प्रश्न आएगा, देखिए अब क्या बोल रहा है, कुरुसपाल अभिलेख से किस छिंदक नागवंशी राजा की जानकारी प्राप्त होती है? नृपति भूषण। ये जो नृपति भूषण है इसको बोला जाता है छिंदक नागवंशी राजाओं का संस्थापक, या इसी बोलना चाहिए क्या, पहला राजा, प्रथम शासक। ये है आपके लिए कौन, नृपति भूषण। ये पहला प्रश्न आपके लिए। ये दूसरा प्रश्न कि छिंदक नागवंशियों का प्रथम राजा किसको बोला जाता है या छिंदक नागवंशियों का संस्थापक किन्हें माना जाता है? नृपति भूषण। आपको याद रखना है जगदेव भूषण धारावर्ष। ये जो जगदेव भूषण धारावर्ष था इसका एक जन सेनापति था। पेपर आपको यहाँ से पूछता है कि इसका जो सेनापति था उसका नाम बताओ। इसके सेनापति का नाम था क्या? चंद्रोदित्य। ये जो चंद्रोदित्य है अपने नाम पे क्या करवाया था, एक शिव मंदिर का स्थापना करवाया था, और यहीं पे अपने नाम पे चंद्रोदित्य क्या तालाब का निर्माण करवाया था। ये दोनों, या सरोवर बोले या तालाब बोले या झील बोले, आपको याद रखना जगदेव भूषण धारावर्ष इसी का सेनापति था चंद्रोदित्य। वही आदमी शिव मंदिर बनवाया है, वही आदमी आपके लिए क्या किया है, तालाब बनवाया। पूछेगा कहाँ बनवाया है, एक जगह है आपके लिए कौन सा, बारसूर। तो ये बारसूर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आप कमेंट करके एक चीज बचाए, पूछता है छत्तीसगढ़ आपसे कि आपके लिए क्या <clears throat> मंदिरों की नगरी, मंदिरों की नगरी छत्तीसगढ़ में किसको बोलते हैं, आप मेरे कमेंट करके बताएं अगर देख रहे हैं तो। आपको दूसरा प्रश्न अगर ये पूछे प्राचीन मंदिरों की नगरी, ये आप कभी नहीं पढ़े होंगे, मैं आपको 200% बता रहा हूं। बहुत कम लोग अगर एकदम डीपर अध्ययन करे होंगे छत्तीसगढ़ का तब आपको पता चलेगा जो बारसूर है ना, इसको बोला जाता है क्या, प्राचीन मंदिरों की नगरी। कारण आपका ये है, ये देखिए आपको यहीं पे पड़ेगा क्या, नारायण पाल मंदिर। क्लियर जी, आपको याद रखना है क्या, नारायण पाल मंदिर। दूसरा आप देख रहे हो ये क्या है आपके लिए, जुड़वा गणेश प्रतिमा, या इसी को बोलते हैं क्या, विशाल गणेश प्रतिमा। आप ये गणेश भगवान के बारे में भी स्पेशल है आपके लिए जानने योग्य। अगर ये क्या बना है, छिंदक नागवंशियों के बाद बना है, उनका स्थापत्य कला है, तो लगभग कब, 1324 के बाद बना है। तो अगर ये छिंदक नागवंशियों के द्वारा बनाया गया है ना, तो जिस समय पे बना था तो अगर पूरे गणेश भगवान की अगर आकृति बनी हुई थी तो इससे बड़ा गणेश भगवान जब ये बना था उसके टाइम पे नहीं था। ये अपने आप में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस रखता है। ये है आपके लिए क्या, चंद्रोदित्य मंदिर। ये जो मंदिर स्थापित है इसी के बाजू में एक बड़ा सा तालाब बना हुआ है, उसी को बोला जाता है आपके लिए क्या, चंद्रोदित्य तालाब। ये क्लियर जी। इसी को अगर जूम करके देखेंगे तो आपको ऐसे दिखेगा, ये है आपके लिए क्या, मामा भांचा मंदिर। तो आपको प्रश्न कैसे पूछता है, मामा भांचा मंदिर कहाँ स्थित है, आपके लिए जुड़वा गणेश प्रतिमा कहाँ पे स्थित है, आपके लिए पूछेगा चंद्रोदित्य या फिर चंद्रदितेश्वर, चंद्रदितेश्वर, आप इसको माइंड नहीं करेंगे, ठीक है। चंद्रदितेश्वर या चंद्रोदित्य जो मंदिर है आपके लिए, मामा भांचा मंदिर आपके लिए, जुड़वा गणेश प्रतिमा, ये सब जो चीजें मिलेगी आपको एक जगह पे मिलता है जिसे हम क्या बोलते हैं, बारसूर। तो ये बारसूर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। क्या प्राचीन आपके लिए क्या है, ये मंदिरों की नगरी कहा जाता है। क्लियर, आगे बढ़े क्या जी, तो आपके लिए देखना है ये सब चीजें। क्लियर, आगे बढ़े तो आपको याद रखना है आगे भाई। क्लियर, ये यहाँ तक क्लियर। हरिश्चंद्र के बारे में आपको क्या बताया था, ये जो आपके लिए हरिश्चंद्र था, ये हरिश्चंद्र आपके लिए क्या है, अंतिम <clears throat> अंतिम आपके लिए क्या है, छिंदक नागवंशी शासक। क्लियर जी। तो आपको चीजों को एक बार, दो बार, दस बार लिखना है, पंद्रह बार सुनना है, तब जाके आपको याद होगा। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या। अब हम लोग देख रहे हैं हमारा लास्ट प्रश्न, जिसमें क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। मतलब आपके तीन प्रश्न यहाँ से आते हैं, हंड्रेड परसेंट आते हैं। वो तीन प्रश्न कौन कौन से, सबसे पहली बोल रहा है क्या, जाजल्य देव प्रथम। ये तो हम देख चुके हैं कि इन्होंने क्या किया था, पाली के शिव मंदिर का क्या करा था, जीर्णोद्धार कराया था। तो ये पाली के शिव मंदिर का निर्माण कौन कराया था, ये अगर आप बता सकते हैं तो बताएं। क्लियर जी, इसका निर्माण कौन कराया था, ठीक है। दूसरा लिखा है आपके लिए क्या, पृथ्वीदेव प्रथम, राजीव लोचन मंदिर, पृथ्वीदेव द्वितीय, राजीव लोचन मंदिर, ये सही जवाब है। उसके बाद लिखा है रत्नदेव तृतीय, लखनेश्वर महादेव मंदिर, ये भी सही है। मतलब आपके लिए गलत है ये, और यही आपके लिए सही जवाब है, क्योंकि इसमें पूछा था सुमेलित नहीं है। क्लियर जी। अब देखिए आपको याद कैसे होगा, याद करते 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 जी छूट जाएगा आपको, तो आपका जी नहीं छूटेगा, मैं बता रहा हूं। आपको लिखना है जयपुर, जयपुर यहां से डैम श्योर आता है भैया, आपके लिए प्रश्न बार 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 पूछता है, तो आपको एक बार में याद होना चाहिए। आपको याद रखना है जयपुर। जयपुर लिखे तो आपको मैं जयपुर ऐसे लिख सकता हूं क्या, तो आप पढ़े हो क्या जाजल्य देव प्रथम, आपको याद रखना है क्या पृथ्वी देव द्वितीय, आपको याद रखना है रत्नदेव तृतीय। क्लियर जी, क्या बोला आपको, जाजल्य देव प्रथम, आपको याद रखना पृथ्वी देव द्वितीय, आपको याद रखना कौन, रत्नदेव तृतीय। क्लियर जी, आपको याद रखना, देखो ये क्या लिखा है आपके लिए, पी आर, तो आपको याद रखना है पी आर को ना उठा के ऐसे ले आए, तो आप लिखे पी और आर, तो पी आर एक साथ लिख लीजिए। आपको याद रखना है जे, आपको याद रखना है के, तो जे के बाद आता है क्या के, तो आपको जे और के याद रखना है, समझिए। अब आप देख रहे हैं ये जाजल्य देव प्रथम है और ये जगह है आपके लिए पाली, तो पाली में क्या है आपके लिए शिव मंदिर, तो आपको याद रखना कि आपके लिए कौन है, जाजल्य देव प्रथम है। इन्होंने क्या किया था, पाली के शिव मंदिर का जीर्णोद्धार या पुनरुद्धार करवाया था। क्लियर जी, रिनोवेशन करवाया था। उसके बाद याद रखना है कौन, पृथ्वी देव द्वितीय, ये आर से याद रखना है आपको राजिम, तो राजिम में क्या <coughs> क्या है आपके लिए, राजीव लोचन मंदिर, तो आपको याद रखना राजीव लोचन मंदिर का जीर्णोद्धार पुनरुद्धार कौन करवाया था, पृथ्वी देव द्वितीय। उसके बाद याद रखना रत्नदेव तृतीय, इसी को याद रखना, क से याद रखना खरौद, और इसी खरौद में क्या है आपके पास, लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर। क्लियर जी, तो आपको याद रखना ये तीनों ने, इन तीनों का क्या क्या किया था, तीन मंदिरों का जीर्णोद्धार कराया था। क्लियर जी, आपको याद रखना यहाँ से और प्रश्न बने, ये राजिम, अगर मेरे को राजिम दिख गया तो यहाँ से आपको दो प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले इसे क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का प्रयाग बोलते हैं कि नहीं बोलते जी, इसको बोलते हैं छत्तीसगढ़ का प्रयाग। अब मैं इसी बोल सकता हूँ त्रिवेणी संगम। आपको पूछता है छत्तीसगढ़ की ये त्रिवेणी जो संगम है, ये त्रिवेणी संगम किन तीन नदियों का है, आप मेरे कमेंट करके बताएं अगर देख रहे हैं तो। आगे चलते हैं लखनेश्वर महादेव मंदिर। ये जो लखनेश्वर महादेव मंदिर है इसी को एक लखिया मंदिर भी बोलते हैं। ठीक है जी, एक लखिया मंदिर मतलब इसमें एक हजार छिद्र है बोलते हैं, और पानी डालोगे वो पानी आपको सीधा पाताल लोक में जाता है बोलते हैं। आपको डालोगे तो क्या है, पूरा आपका जो शिवलिंग स्थापित है वो शिवलिंग आपके लिए क्या है, पूरा छिद्र युक्त है, पूरा छेदा छेदा है, पानी डालोगे तो बहा के नीचे नहीं गिरता, वो सीधा अंदर चले जाता है, ये मानते हैं, तो उसी को बोलते हैं एक लखिया मंदिर। इसको बोला जाता है छत्तीसगढ़ का काशी। यहां से आपको प्रश्न पूछता है छत्तीसगढ़ की काशी किसको बोलते हैं, तो छत्तीसगढ़ की काशी इसको बोलते हैं। भगवान लक्ष्मण जब क्या किए थे, वापस आए थे वनवास से, तो यहीं पर लक्ष्मण भगवान के द्वारा शिवलिंग स्थापित किया गया था, तो उसी शिवलिंग के नाम पर इसे क्या बोला जा रहा है, लखनेश्वर। हम लोग लखन थोड़ा, लक्ष्मण को लखन बोलते हैं ना छत्तीसगढ़ी में, तो लक्ष्मणेश्वर महादेव मंदिर बोले या लखनेश्वर महादेव मंदिर बोले, आपको जगह याद रखना है कौन सा, खरौद। आपको याद रखना है कौन, रत्नदेव तृतीय। तो आपको याद रखना है ये कि आपके लिए आंसर कौन हो गया, पृथ्वीदेव प्रथम। ये गलत जवाब था। बाकी ये तीनों आपकी पीएससी या vyapam के एकदम फेवरेट प्रश्न है। क्लियर जी। तो मैंने कोशिश किया कि अगर मैं क्या पढ़ा रहा हूँ मध्यकालीन छत्तीसगढ़, तो मैं चीजों को अगर क्या करूँ, कंपाइल कर पाऊँ तो कर पाऊँ। अगले क्लास में हम देखेंगे काकतीय जनजाति आंदोलन, उसके साथ देखेंगे हम लोग क्या, मराठा। तो इन सब को एक वीडियो में फिर देखेंगे। तो आप अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मैं जरूर कोशिश कर रहा हूं कि चीजों को जितना समन्वय कर सकूं, कंपाइल कर सकूं, करूं। क्लियर जी। तो आप निरंतर कोको के साथ पढ़ते रहिए और निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।